नमस्कार, आदाब, मैं हूँ आदिति और NewsClick के daily roundup में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। facebook एल्गोरिदम कैसे नफरती और जहरीले कंटेंट को बढ़ावा देता है। लखीमपुर हत्याकांड में नामित ASHISH mishra पुलिस के सामने नहीं हुए पेश, जारी हुआ है सेकंड नोटिस। याचिका का दावा है कि दिल्ली में स्कूलों से अनुपस्थित हैं चालीस हजार शिक्षक, कोविड संबंधित जिम्मेदारियों में किया गया है नियुक्त। श्रीनगर में दो सरकारी शिक्षकों की गोली मारकर हत्या। और आखिर में corona update, देश में कोरोना से मरने वालों की संख्या साढ़े चार लाख के पार। आज सबसे पहले बात करते हैं सोशल मीडिया पर जहरीले और नफरती कंटेंट के बारे में। पिछले एक हफ्ते में सोशल नेटवर्किंग साइट facebook काफ़ी सुर्खियों में रही है। पहली वजह तो यह रही कि कैसे पिछले हफ्ते facebook, instagram और whatsapp करीब पाँच छः घंटे बंद रहे। इसकी वजह से दुनिया भर के करोड़ों लोगों का काम एक तरह से ठप पड़ गया। इसी से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इंटरनेट और सोशल मीडिया हमारी ज़िंदगियों में कितना ज़रूरी हो गया है। मगर दूसरी बात इससे काफ़ी बड़ी और ज़रूरी है। facebook में लंबे समय तक काम कर चुकी एक एम्प्लॉई ने विसल ब्लोअर बनकर facebook के लाखों इंटरनल डॉक्यूमेंट्स को सार्वजनिक कर दिया। विसल ब्लोअर का नाम है फ्रांसिस होगन और उन्होंने जो कागजात सार्वजनिक किए हैं उनसे यह साफ होता है कि facebook की पॉलिसी मुनाफे को समाज के ऊपर रखने की है। इससे यह बात भी सामने आई है कि facebook का एल्गोरिदम नफरती और जहरीले कंटेंट को रोकना नहीं चाहता, बल्कि उसे बढ़ावा देता है क्योंकि उनसे इंगेजमेंट बढ़ता है। फ्रांसिस होगन ने टीवी शो सीबीएस 60 मिनट्स पर इंटरव्यू में भी facebook के बारे में कई बड़े और हैरान करने वाले खुलासे किए हैं। उन्होंने कहा है, मैंने facebook में काम करते हुए लगातार यह देखा कि समाज के लिए क्या अच्छा है और खुद facebook के लिए क्या अच्छा है, इसमें हमेशा एक कॉन्फ्लिक्ट यानी कि विवाद रहा है। और facebook के facebook ने बार-बार ज़्यादा मुनाफा और ज़्यादा पैसा कमाने की तरजीह भी दी है। ये पूरी खबर आप हमारी वेबसाइट पर पढ़ सकते हैं। lakhimpur kheri में किसानों को अपनी गाड़ी से रौंदने और मर्डर के नामित आरोपी केंद्रीय गृह राज्य मंत्री ajay mishra टेनी के बेटे ASHISH mishra आज यूपी पुलिस की क्राइम ब्रांच के सामने पेश नहीं हुए। पुलिस ने उन्हें समन जारी जरूर किया था आज 10 बजे पेश होने के लिए। इस सिलसिले में पुलिस ने कल केंद्रीय मंत्री के घर के बाहर नोटिस भी लगाया था।
इस मामले में पूछताछ के लिए पुलिस ने आज नया नोटिस जारी किया है। खबर है कि पुलिस के एक बड़े अधिकारी उपेंद्र अग्रवाल, जो केस की जांच का नेतृत्व कर रहे हैं, जो ASHISH mishra को ASHISH mishra ने लंबे समय तक इंतजार कराया, लेकिन आखिरकार पुलिस के सामने नहीं आए। फिलहाल मामले में अदालती दबाव का सामना कर रही यूपी पुलिस ने कल लंबी पूछताछ के बाद लवकुश और आशीष पांडे नाम के दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। lakhimpur kheri में 3 अक्टूबर को चार किसानों को रोंदने वाली थार गाड़ी केंद्रीय राज्य गृह मंत्री की थी, जिसमें कथित तौर उनके बेटे मौजूद थे। इस मामले में चार किसानों के साथ कुल आठ लोगों की मौत हुई है, जिनमें चार किसानों के अलावा पत्रकार और बीजेपी कार्यकर्ता भी शामिल हैं। और अब बात दिल्ली के स्कूलों की। दिल्ली उच्च न्यायालय में सोशल ज्यूरिस्ट द्वारा लगाई गई एक याचिका में दावा किया गया है कि करीबन चालीस हजार शिक्षक स्कूलों से अनुपस्थित हैं और उनको कोरोना प्रबंधन के कामों को करने के लिए सब डिविजनल मजिस्ट्रेट के ऑफिस में लगाया गया है। बता दें, सोशल ज्यूरिस्ट शिक्षा के अधिकार के लक्ष्यों की पूर्ति की दिशा में काम करने वाला एक संगठन है। यह याचिका संगठन ने जाने माने आरटीआई कार्यकर्ता और वरिष्ठ वकील अशोक अग्रवाल के जरिए लगाई है। याचिका में कहा गया है कि कुल सत्तावन हजार शिक्षकों में से सत्तर फीसदी से ज़्यादा स्कूल की सेवा में उपलब्ध ही नहीं है, क्योंकि अप्रैल 2020 के बाद उन्हें आपदा प्रबंधन के लिए डिविजनल कमिश्नर के साथ लगाया गया है। इसके बाद से ही उन्हें वापस स्कूलों में शिक्षा संबंधी कार्यों के लिए छोड़ा ही नहीं गया। यही स्थिति दिल्ली में एमसीडी दिल्ली नगर निगम द्वारा चलाए जा रहे स्कूलों में भी है, जहां 8 लाख छात्र प्राथमिक कक्षाओं में पढ़ते हैं। शिक्षा निदेशालय, क्षेत्रीय आयुक्त, दिल्ली आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के बीच हुई बातचीत से पता चलता है कि शिक्षकों को दी गई जिम्मेदारियों से उन्हें वापस अपने मूल काम में लगाने के लिए बमुश्किल ही कोई सहमति बनी है। शिक्षा निदेशक उदित प्रकाश राय ने डीडीएमए को लिखे अपने खत में कहा, सीबीएसई की 10वीं और 12वीं के लिए परीक्षाएं नवंबर में होनी है। इसके लिए नवीं से लेकर 12वीं तक के शिक्षकों की सेवाएं ज़रूरी है ताकि छात्रों को मध्य सत्र और प्री बोर्ड व बोर्ड की परीक्षाओं के लिए तैयार किया जा सके। संबंधित कक्षाओं के कई छात्र अभी भी जिला प्रशासन के साथ कोविड संबंधी जिम्मेदारियों पर काम कर रहे हैं। इससे अकादमिक गतिविधियों और छात्रों की बोर्ड परीक्षाओं की तैयारियां प्रभावित हो रही हैं। इससे नतीजों और छात्र के भविष्य पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। jammu kashmir की राजधानी श्रीनगर के ईदगाह इलाके में बृहस्पतिवार को आतंकवादियों ने सरकारी स्कूल के दो शिक्षकों की गोली मारकर हत्या कर दी। पुलिस ने यह जानकारी दी। एक पुलिस अधिकारी ने बताया, दिन में करीब सवा ग्यारह बजे आतंकवादियों ने श्रीनगर जिले में के संगम ईदगाह इलाके में दो शिक्षकों की गोली मारकर हत्या की है। उन्होंने बताया कि इलाके की घेराबंदी कर हमलावरों की तलाश शुरू हो गई है। हिंदुस्तान टाइम्स के मुताबिक मृतकों की पहचान बॉयज़ हायर सेकेंडरी स्कूल के हेडमास्टर सतिंदर कौर और शिक्षक दीपक चंद के रूप में हुई है। बताया जा रहा है कि दोनों की मौके पर ही मौत हो गई। प्रारंभिक रिपोर्ट से पता चलता है कि पीड़ितों को स्कूल के अंदर बहुत नज़दीक से पॉइंट ब्लैंक रेंज से गोली मारी गई थी। पिछले तीन दिनों में कश्मीर में नागरिकों की हत्या की यह पांचवी घटना है, जिनमें से चार श्रीनगर की ही हैं। और अब आते हैं कोविड अपडेट पर। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज शुक्रवार 8 अक्टूबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के 21,000 से ज़्यादा नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से बीते दिन 271 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित करीब 25,000 मरीजों को ठीक भी किया जा चुका है और एक्टिव मामलों में करीब 4,000 मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ तीस लाख से ज़्यादा हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख पचास हज़ार से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित तीन करोड़ बत्तीस लाख से ज़्यादा मरीजों को ठीक भी किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या घटकर दो लाख चालीस हज़ार हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक तिरानवे करोड़ सत्रह लाख से ज़्यादा डोज दी जा चुकी है, जिनमें से पचास लाख से ज़्यादा वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटे में ही दी गई है। आज के न्यूज़ क्लिक daily roundup में बस इतना ही। ऐसी ही अन्य खबर सुनने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।